डिबेट के अंदर कोई कितनी भी धमाकेदार लाइन बोल दे या डिबेट जीत जाए या हार जाए, उससे रत्ती भर का फर्क नहीं पड़ेगा। अभी जिस पार्टी से आप नफरत करते हो वो और वोटों से जीत के आएगी। अभी आप अगले इलेक्शन में देखना राजस्थान में पॉलिटिक्स जो है वो 360 डिग्री चेंज होगी। ये जो हमारे नेता हैं, इनको आप अगर ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो अपने रिलेशन खराब नहीं करते हैं रिलीजन की वजह से, ये आपस में हिंदू मुस्लिम नहीं करते हैं, ये आपसे हिंदू मुस्लिम करवाते हैं कि नुपुर की बातों का तो विरोध हो रहा है लेकिन इलियास की बातों को छुपाया जा रहा है, या फिर दूसरी साइड देखें तो रतन लाल को तो अरेस्ट किया जा रहा है लेकिन nupur sharma को अरेस्ट नहीं किया जा रहा है। जब वो ये भेदभाव देखता है तो उसको और गुस्सा आता है। भारत के नागरिक की लक्ष्मण रेखा क्या है जब वो एक धर्म के बारे में बात करता है और उसको कहां पर रुक जाना चाहिए। एक फ्री स्पीच कब हेट स्पीच में कन्वर्ट हो जाती है। अब कायदे में तो जैसे पहले kanhiyalal को गिरफ्तार किया था, वैसे kanhiyalal की कंप्लेंट पे नाजिम और उसके साथ के लोगों को गिरफ्तार करना चाहिए था और सिक्योरिटी देनी चाहिए थी। देखिए, इससे पहले ये डिस्कस करें कि उदयपुर में क्या हुआ, nupur sharma ने गलत बोला या तस्लीम रहमानी की गलती है। उससे पहले ये देखते हैं कि पूरी कंट्रोवर्सी है क्या और ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट कैसे हुई। देखिए, बनारस के अंदर एक ज्ञानवापी मस्जिद है जो कि बिल्कुल काशी विश्वनाथ टेम्पल है उसके बगल में है। पूरी कंट्रोवर्सी की शुरुआत यहीं से होती है। थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूं। जिस तरीके से राम जन्मभूमि को लेकर कंफ्लिक्ट था कि पहले मंदिर है या फिर पहले मस्जिद है, सेम यही इशू ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर भी है। और ये ऐसा नहीं है कि अभी अभी ये कोई नया मुद्दा है। इस चीज को लेकर जो लड़ाई है वो आजादी के पहले से चल रही है। 1984 में इसको लेकर थोड़ी सी टेंशन बढ़ी थी और फिर 1991 से इसका जो केस है वो कोर्ट में चल रहा है। देखिए, ये एक अलग मुद्दा है, लेकिन अभी जो करंट सिचुएशन है इस पर्टिकुलर जगह की वो ये है कि इस मस्जिद के अंदर मुस्लिम के अलावा किसी और को जाना अलाउड नहीं है, फोटोग्राफी वगैरह अलाउड नहीं है, ताकि जो दो कम्युनिटी है उनके बीच में लड़ाई ना हो जाए। अब देखिए, इस मस्जिद को लेकर केस तो ऑलरेडी चल रहा है 1991 से। अब होता क्या है कि पांच औरतें कोर्ट में जाके पिटीशन डाल देती हैं और परमिशन मांगती हैं कि ये जो ज्ञानवापी मस्जिद है इसके अंदर एक सिंगार गौरी मंदिर है और हमें वहां पे जाके पूजा करनी है। अब कोर्ट ने कहा कि किसी और के धार्मिक प्लेस पे आप नहीं जा सकते, तो उन औरतों ने कहा कि अगर आपको यकीन नहीं है तो आप चेक करा लीजिए, वहां पे सिंगार गौरी मंदिर है और हमें वहां पे जाके पूजा करनी है। अब इस पे कोर्ट ने अंदर जाना तो अलाउड नहीं किया, लेकिन एक ऑर्डर दिया कि एक वीडियोग्राफी करा ली जाए इस पूरे एरिया की, ताकि मस्जिद के अंदर है क्या ये पता चल सके। अब ये सर्वे स्टार्ट होता है और जब आखिरी दिन पे सर्वे पहुंचता है तो जहां पे वजू किया जाता है वहां पे एक शिवलिंग जैसा दिखने वाला ऑब्जेक्ट मिलता है। अब देखिए, ये ऑब्जेक्ट एक्चुअल में क्या है ये तो आर्कियोलॉजी टीम और सुप्रीम कोर्ट को डिसाइड करना होता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। और यहां पे होती है इस कंट्रोवर्सी की सबसे बड़ी गलती, ये मीडिया वाले इसकी इमेज निकलवा लेते हैं और हर जगह इस इमेज पे बहस करवाना शुरू कर देते हैं। Back to back TV debates start हो जाती हैं और टीवी डिबेट्स में ऐसा नहीं कि ये लोग आर्कियोलॉजिस्ट या फिर हिस्टोरियंस को बुलाएं, टीवी डिबेट्स में ये लोग दोनों कम्युनिटी के रिलीजियस फिगर्स को बैठाते थे और वो भी ऐसे रिलीजियस फिगर्स को बुलाते हैं जिनका रिकॉर्ड रहा है चीखने का, चिल्लाने का, एक दूसरे के धर्म के बारे में बुरा भला बोलने का। इसी बीच में रतन लाल जो कि एक प्रोफेसर हैं, उन्होंने इस इमेज की बात करते करते डायरेक्ट शिवजी के ऊपर काफी कंट्रोवर्शियल ट्वीट कर दिया, जिसकी वजह से इनको अरेस्ट कर लिया जाता है। अब देखिए, चाहे nupur sharma हो, इलियास शराफुद्दीन हो, तस्लीम हो, आप इस मुद्दे पे इनसे पहले जो इनकी डिबेट्स होती हैं उनको जाके जरूर देखिएगा। ये लोग अपनी बात आसानी से कटने नहीं देते हैं, बहुत ही स्ट्रांग बॉडी लैंग्वेज और टोन का यूज करते हैं। और जो न्यूज चैनल इनको आमने सामने बैठा रहे हैं उनको बहुत अच्छे से पता है कि जब ये आमने सामने बैठेंगे तो क्या होगा, लेकिन उसके बाद भी इन लोगों को बुलाया जाता है। अब तारीख आती है 26 मई 2022।
ये वो दिन है जब इस पूरी कंट्रोवर्सी की नींव रखी जाती है। पांच बजे nupur sharma news 24 पे एक डिबेट में आती हैं जिसका टॉपिक होता है ज्ञानवापी मस्जिद, और दूसरी तरफ होते हैं सैयद अतर। दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाने में और पर्सनल कमेंट करने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। दो से तीन बार न्यूज एंकर को डिबेट बीच में रोकनी भी पड़ती है और ये सारी चीजें देश के नेशनल न्यूज चैनल पर चल रही होती हैं। और बात इतनी बढ़ जाती है कि nupur sharma को डिबेट छोड़ के जाना पड़ता है, क्योंकि nupur sharma को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब बीच में न्यूज एंकर nupur sharma को रोक के हद में रहने के लिए कहते हैं। इसके बाद वो एक ट्वीट भी करती हैं कि इस चैनल पे दोबारा नहीं आएंगी। न्यूज़ 24 की डिबेट को छोड़ के nupur sharma निकलती हैं और उसके बाद nupur sharma सेम डे सात बजे ज्वाइन करती हैं रिपब्लिक भारत की डिबेट, जहां पे मुद्दा वही सेम ज्ञानवापी मस्जिद का चल रहा होता है। यहां पे दूसरी तरफ बैठे होते हैं मुफ्ती नईमुद्दीन और लड़ते लड़ते दोनों रिलीजियस फीलिंग हर्ट करते हैं एक दूसरे की, दोनों दिल खोल के लड़ते हैं। अब देखिए जो न्यूज चला रहा है, जो लोग डिबेट कर रहे हैं, सबको बहुत अच्छे से पता है कि डिबेट के अंदर कोई कितनी भी धमाकेदार लाइन बोल दे या डिबेट जीत जाए या हार जाए, उससे रत्ती भर का फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वीडियोग्राफी में जो निकलेगा उसका डिसीजन सुप्रीम कोर्ट लेगा और जो सुप्रीम कोर्ट बोलेगा वो होगा। इनफैक्ट हमारे देश में कानून है 1991 से कि पूजा के जो स्थल हैं, भले ही वहां पे कुछ भी हो जाए, कुछ भी निकल जाए, वहां पे कन्वर्जन नहीं हो सकता। जो चीज जैसे चल रही है वो वैसी चलती रहेगी, इसमें कोई कन्वर्जन नहीं होगा। लेकिन उसके बाद भी ये डिबेट्स होती हैं और वो इसलिए होती हैं ताकि जो नॉर्मल आदमी है वो ये सब देख के ट्रिगर हो। अब एक आदमी है जो सुबह उठता है, वो हाथ जोड़ता है भगवान के आगे या फिर दुआ करता है भगवान के आगे, कोई दिक्कत आती है तब भी भगवान के आगे हाथ फैलाता है, फ्लाइट में बैठ रहा है तब भी भगवान, जीसस या फिर अल्लाह को याद करता है। भगवान उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब नेशनल टीवी पे अगर वो ये सब देखेगा तो उसे बुरा तो लगेगा ही। जब एक आम आदमी को बुरा लगता है तो दो कम्युनिटी के बीच में दूरियां और हो जाती हैं और ये चीज और बढ़ जाती है जब उसको ऐसा लगता है कि भेदभाव हो रहा है, कि नुपुर की बातों का तो विरोध हो रहा है लेकिन इलियास की बातों को छुपाया जा रहा है, या फिर दूसरी साइड देखें तो रतन लाल को तो अरेस्ट किया जा रहा है लेकिन nupur sharma को अरेस्ट नहीं किया जा रहा है। जब वो ये भेदभाव देखता है तो उसको और गुस्सा आता है। अब इस डिबेट के बाद नौ बजे nupur sharma आती है टाइम्स नाउ पे, सेम ज्ञानवापी मस्जिद का डिस्कशन होता है, तस्लीम रहमानी और nupur sharma में बहस होती है, यहां भी सारी लिमिट क्रॉस हो जाती है। शिवलिंग और prophet muhammad के बारे में ऐसी ऐसी चीजें बोली जाती हैं जो एक आम आदमी को सुन के अच्छा नहीं लगेगा। और ये डिबेट खत्म होने के बाद बीजेपी लीडर नवीन कुमार जिंदल ये भी एक कंट्रोवर्शियल ट्वीट कर देते हैं। यहां तक भी चीजें आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होती हैं, लेकिन बात खराब होती है अगले दिन जब मोहम्मद जुबैर ऑल्ट न्यूज वाले इस डिबेट का जो nupur sharma वाला पार्ट होता है उसको ट्रिम करते हैं और social media पे डाल देते हैं, और ये इस पूरी जो कंट्रोवर्सी है उसको बहुत ही खराब मोड़ पे लाके खड़ा कर देती है। जो एक नॉर्मल आदमी होता है वो उसको देख के बहुत ज्यादा भड़का, देश भर में प्रोटेस्ट हुए। ये डालते ही nupur sharma को धमकी आने लगी। कई लोगों ने इनाम भी रखा कि जो nupur sharma को मारेगा उसको पैसे दिए जाएंगे। जुलूस निकाले गए, दंगे हुए, कई जानें भी गईं, जो लोग दंगों में शामिल थे उनके घरों पे बुलडोजर चले। nupur sharma ने यह भी कहा कि जुबैर ने जो वीडियो डाली है वो एडिटेड है। खैर ये जो चीज़ है ये तो कोर्ट में प्रूफ होगी, और अगर मोहम्मद जुबैर ने पूरी वीडियो डाली होती तो शायद सिचुएशन कुछ और होती। एक कॉन्टेक्स्ट पता चलता है जब आप दोनों साइड की चीज़ें देखते हो, और ये भी आपको पता चलता है कि nupur sharma की अकेले गलती है या और भी लोग हैं जिन्होंने सेम गलती की है। अब आप लोग ही बताओ कि आप लोगों में से भी कितने लोगों ने देखी है वो पूरी डिबेट, क्योंकि टाइम्स नाउ ने भी उस वीडियो को हटा के अपना पल्ला झाड़ लिया। इसके बाद अल जजीरा ने इस पूरी सिचुएशन पे एक न्यूज डाली और ये मेंशन किया कि ये जो इंडियन प्रोडक्ट्स हैं इनका बॉयकॉट हो रहा है। उस पर्टिकुलर टाइम पे इंडियन प्रोडक्ट्स का बॉयकॉट नहीं हो रहा था, लेकिन जैसे ही अल जजीरा न्यूज कवर करता है, देशों ने बॉयकॉट करना शुरू कर दिया होता है। 16 देशों ने मिलकर इंडिया के ऊपर प्रेशर बनाया कि माफी मांगे, लेकिन इंडिया ने माफी नहीं मांगी। कहा कि nupur sharma जो है वो कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं है। इसके बाद बीजेपी ने डैमेज कंट्रोल करने के लिए nupur sharma और नवीन कुमार जिंदल को पार्टी से सस्पेंड कर दिया। टर्मिनेट नहीं किया, सस्पेंड किया। तो ये भी हो सकता है कि दोबारा भी वापसी हो जाए इनकी। देखिए, कुछ लोग nupur sharma को डिफेंड कर रहे हैं कि उसने वही बोला जो लिखा था, या फिर इलियास या तस्लीम को डिफेंड कर रहे हैं कि शिव जी को उन्होंने कुछ नहीं बोला, वो तो शिवलिंग के शेप से कंपेयर कर रहे थे। देखिए, नेवर एंडिंग डिस्कशन है, जिसने पहले से जो मान रखा है उसको आप चेंज नहीं कर सकते। आप सोते हुए आदमी को जगा सकते हो, जो सोने की एक्टिंग कर रहा है उसको आप नहीं जगा सकते। अब देखिए सच क्या है, इसके लिए तो एक ही रास्ता है, वो है कोर्ट। और जो लोग कह रहे हैं कि जान से मार देना चाहिए, वो खुद एक क्राइम कर रहे हैं। हम ये भी मान के चलें कि उसने गलती की है और जान पूछ के की है, उसके बाद भी तो मामला कोर्ट ही तो जाएगा। डेमोक्रेसी में कोर्ट से ही तो फैसला होगा। और ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि हमारे देश का कानून क्या कहता है, भारत के नागरिक की लक्ष्मण रेखा क्या है जब वो एक धर्म के बारे में बात करता है और उसको कहां पर रुक जाना चाहिए, एक फ्री स्पीच कब हेट स्पीच में कन्वर्ट हो जाती है, तो ये भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, कई देशों में कानून है कि अगर कोई किसी के रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करता है तो उसके लिए सजा है, और हर कंट्री में अलग अलग सजा है। ये हर कंट्री ने अपने हिसाब से डिसाइड कर रखी है। इसे बोलते हैं blasphemy law, जिसे कहते हैं कि ईश निंदा कानून। तो क्या इंडिया के अंदर ये कानून है? देखिए, इंडिया के अंदर blasphemy वर्ड का यूज करने से बचा गया है, और ऐसा क्यों किया गया वो मैं आपको आगे बताऊंगा। इंडिया के अंदर रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करने के लिए कानून है और बहुत ही स्ट्रिक्ट कानून है। इंडिया का एक अपना वर्जन है blasphemy का, लेकिन blasphemy वर्ड यूज नहीं करता इंडिया। और ये इसलिए यूज नहीं किया गया क्योंकि blasphemy law आप देखोगे तो उन कंट्रीज में है जहां पे स्टेट रिलीजन होता है। स्टेट रिलीजन वाली कंट्रीज वो होती हैं जहां पे ऑफिशियल रिलीजन होता है, वो सेकुलर नहीं होती हैं, जैसे पाकिस्तान, ईरान, सऊदी। तो यही रीजन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने blasphemy वर्ड का यूज नहीं किया है, क्योंकि इंडिया एक सेकुलर देश। हमारे देश में सेक्शन 295 ए है और सेक्शन 153 ए है कि अगर कोई रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करता है या किसी धर्म गुरु का अपमान करता है, बोल के, लिख के या विजुअल से, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो एक क्राइम है। हमारे जो लॉज हैं वो बिल्कुल क्लियर है, कोई कंफ्यूजन नहीं है उसको लेके। हम एक मल्टीकल्चरल कंट्री है, कोई भी किसी भी सिचुएशन में किसी के भी रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट नहीं कर सकता। ये एक स्ट्रिक्टली नो है, क्योंकि जब आप रिलीजन की बात करते हैं तो आप ये नहीं कह सकते कि हमारे कंट्री का इंटरनल इशू है, क्योंकि उस धर्म को मानने वाले पूरी दुनिया में है और इससे पूरे देश की रेपुटेशन भी दांव पे लगती है। एम एस धोनी जब वो एक एड में विष्णु जी के गेटअप में थे तब उनको सेक्शन 295 ए के तहत बुक किया गया था। नेटफ्लिक्स के एग्जीक्यूटिव बुक हुए थे जब उन्होंने टेम्पल के पास किसिंग सीन दिखाया था। मुनव्वर फारूकी, एम एस हुसैन, जावेद हबीब, इन सब के ऊपर सेक्शन 295 ए लग चुके हैं। देखिए, लॉ को अगर आप बेस बना के देखोगे तो शिवलिंग और prophet muhammad के ऊपर जो बोला गया दोनों केस में, चाहे वो रतन लाल हो, nupur sharma हो, तस्लीम रहमानी हो इलियास शराफुद्दीन हो, इन सबने नेशनल प्लेटफॉर्म पे लॉ को तोड़ दिया और लोगों के सेंटिमेंट्स हर्ट हुए। अब होना तो ये चाहिए था कि इन सबको अरेस्ट करना चाहिए था, एक केस चलना चाहिए था, लेकिन यहां भी गलती होती है। अगर राइट अवे इन सबको उठा के अरेस्ट कर दिया जाता तो मामला उतना खराब नहीं होता। इनमें से कुछ लोगों को अरेस्ट किया गया और कुछ लोगों को छोड़ दिया गया। अब इस सब चीजों से ये होता है कि लोगों के अंदर डिससेटिस्फैक्शन हो जाता है। लेकिन मैं फिर वही कहूंगा कि कितना भी डिससेटिस्फैक्शन हो, लेकिन जितनी भी मारने मराने की बातें हो रही हैं, उदयपुर में जो हुआ उसको जो सेलिब्रेट कर रहे हैं या फिर घुमा के जो मोबाइल जस्टिस की वकालत कर रहे हैं, बहुत ही डेंजरस है। लॉजिकली भी अगर आप इसको फायदे और नुकसान से देखो तो मॉब जस्टिस आपने कर भी दिया तो उससे कुछ होगा नहीं, एक जान के बदले कम्युनिटी के अंदर भेदभाव बढ़ेगा। अभी जिस पार्टी से आप नफरत करते हो वो और वोटों से जीत के आएगी। अभी आप अगले इलेक्शन में देखना राजस्थान में पॉलिटिक्स जो है वो 360 डिग्री चेंज होगी। आपको बिजनेस चलाना हो, रेंट पे घर लेना हो, हर जगह भेदभाव होगा। इसको अगर आप फायदे और नुकसान से देखोगे तो जो मॉब जस्टिस है ये एक नुकसान का सौदा है। दूसरी तरफ जो लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान भेजो, हिंदू खतरे में है, आप एक सर्च करके देखो जिन कंट्रीज के अंदर स्टेट रिलीजन है और दो गुटों में लड़ाई हो रही है उनका क्या हाल हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ आप कोई भी कंट्री उठा के देख लो, माइनॉरिटी का भला तभी होता है जब उनके बीच का आदमी निकल के बड़े ओहदे पे आता है। नेल्सन मंडेला नेल्सन मंडेला इसलिए थे क्योंकि उन्होंने गोरे और काले दोनों की बात करी। अगर वो सिर्फ काले की बात करते तो उससे वो छोटे मोटे लीडर तो बन जाते, लेकिन उनकी कम्युनिटी का भला नहीं होता। हमारे एक हैदराबाद के बहुत ही फेमस लीडर हैं, 2019 में उनको दो सीटें मिली थी। अगर आप सीट के हिसाब से एक लिस्ट प्रिपेयर करो इंडिया के सारे पॉलिटिशियंस की, तो सबसे नीचे वाली लिस्ट में उनका नाम आएगा, सीट के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। लेकिन आए दिन वो न्यूज़ में रहते हैं, तो आप एक बार सोच के देखिए वो न्यूज़ में क्यों रहते हैं। क्या उन्होंने डेवलपमेंट की बात करी है या अनएम्प्लॉयमेंट की बात करी है? तो जो वो कर रहे हैं उससे वो बातें तो बहुत अच्छी कर लेंगे, लेकिन वो आपके लिए कुछ कर नहीं पाएंगे। आपके लिए वो तब कुछ कर पाएंगे जब उनके हाथ में कुछ चीजें आएंगी, और उनके हाथ में चीजें तब आएंगी जब वो दोनों कम्युनिटी का विश्वास जीतेंगे। जब अंग्रेज इंडिया पे राज कर रहे थे तो वो जो मेजोरिटी होती है उसको खुश करने की बात चल रही थी कि मेजोरिटी को खुश रखेंगे तो हमारा फायदा ज्यादा होगा। वहीं पे मैकलॉय ने कहा कि अगर हम माइनॉरिटी को डरा के रखेंगे और उनको ऐसा लगेगा कि वो खतरे में है तो वो हमारे लाइफ टाइम पार्टनर बन जाएंगे और वो कहीं इधर उधर नहीं जाएंगे। तो अंग्रेज तो चले गए, लेकिन ये जो माइनॉरिटी और मेजोरिटी वाली आइडियोलॉजी है ये इंडिया में आज भी मिलेगी आपको। ये जो हमारे नेता हैं इनको आप अगर ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो अपने रिलेशन खराब नहीं करते हैं रिलीजन की वजह से, ये आपस में हिंदू मुस्लिम नहीं करते हैं, ये आपसे हिंदू मुस्लिम करवाते हैं, क्योंकि इनको पता है कि अगर आपस में हिंदू मुस्लिम करेंगे तो ये जो इनकी पर्सनल लाइफ है ये खराब होगी। वहीं एक चीज बहुत ज्यादा बोली जाती है कि हमारे धर्म का तो मजाक बड़े आराम से उड़ जाता है, वहीं इधर से कुछ होता है तो उदयपुर जैसी घटना होती है। तो उदयपुर घटना को भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, उदयपुर में एक भूत महल इलाका है जहां पे kanhiyalal, जिनकी उम्र 40 साल थी, एक दर्जी की दुकान चलाते थे, जिस दुकान का नाम सुप्रीम टेलर है। तो 15 जून को kanhiyalal ने पुलिस स्टेशन में एक कंप्लेन की और मैं एग्जैक्टली क्या लिखा था उस कंप्लेन में थोड़ा सा पढ़ के बता देता हूं। आज से 5-6 दिन पूर्व मेरे बच्चे द्वारा मोबाइल पे इंटरनेट के माध्यम से गेम खेलते समय अचानक फेसबुक पे एक आपत्तिजनक पोस्ट हो गया, जिसकी जानकारी मुझे नहीं थी, परंतु 2 दिन पश्चात दो व्यक्ति मेरी दुकान पे आए और मुझसे मेरा मोबाइल मांगा और कहा कि हमारे मोबाइल में बैलेंस नहीं है, हमें किसी को कॉल करना है तो हमें आपका मोबाइल चाहिए, जिस पर मेरे द्वारा मोबाइल दे दिया गया, परंतु उनके द्वारा मुझे बताया गया आपके मोबाइल से एक पोस्ट हुई है, आपको पता है क्या इसके बारे में? तो मेरे द्वारा कहा गया कि मुझे मोबाइल चलाना नहीं आता, मोबाइल सिर्फ मेरे बच्चे गेम खेलने के लिए लेते हैं। इस कंप्लेन की जो कॉपी है मैं लगा देता हूं, आप पॉज करके पढ़ लीजिएगा। तो देखिए, होता यह है कि 10 जून को kanhiyalal के मोबाइल से एक कंट्रोवर्शियल पोस्ट होता है जिसमें वो nupur sharma को सपोर्ट करते हैं और जो मोबाइल में डीपी लगी होती है वो भी nupur sharma की लगी होती है।
सेम डे kanhiyalal की दुकान पे दो लोग आते हैं, मोहम्मद रियाज और मोहम्मद गौस। मोहम्मद रियाज भीलवाड़ा के एक इलाके में वहीं पे एक वेल्डिंग का काम करता था, उसके साथ साथ इन्वेस्टमेंट पॉलिसी भी बेचता था और गौस भी उदयपुर में ही रहता था। ये वही दोनों लोग हैं जो kanhiyalal को आगे चल के मारते हैं। ये दोनों kanhiyalal की दुकान पे आके उनसे मोबाइल मांगते हैं और कहते हैं उनके मोबाइल में बैलेंस नहीं है, इनको एक कॉल करनी है। kanhiyalal अपना मोबाइल दे देते हैं और इसके बाद रियाज और गौस पूछते हैं आपके मोबाइल से एक पोस्ट हुआ था तो इसके बारे में आपको पता है क्या? तो इस पर kanhiyalal कहते हैं कि मुझे मोबाइल चलाना नहीं आता, मेरा बेटा गेम खेलने के लिए कभी कभी ले लेता है। इसके बाद ये दोनों मोबाइल से पोस्ट डिलीट कर देते हैं और कहते हैं कि आगे से ऐसा मत करना और चुपचाप चले जाते हैं। अब अगले दिन 11 जून को kanhiyalal के एक पड़ोसी नाजिम उस पोस्ट को देख के kanhiyalal के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर देते हैं और kanhiyalal को गिरफ्तार कर दिया जाता है। kanhiyalal कोर्ट से जमानत पे छूट जाते हैं, लेकिन उसके बाद से उनको धमकियां मिलना चालू हो जाती हैं और धमकियां इतनी मिलती हैं कि 12 तारीख से लेकर 15 तारीख तक kanhiyalal डर के मारे दुकान ही नहीं खोलते। लेकिन कब तक दुकान नहीं खोलेंगे, क्योंकि घर में दो बच्चे हैं, दोनों बेटे हैं, वाइफ है और दुकान अगर नहीं खोलेंगे तो घर कैसे चलेगा। अब यहां से kanhiyalal ने कंप्लेन की पुलिस में नाजिम और उसके साथ के लोगों के ऊपर और साथ में पुलिस से सिक्योरिटी मांगी ताकि वो अपनी दुकान खोल सकें। अब कायदे में तो जैसे पहले kanhiyalal को गिरफ्तार किया था, वैसे kanhiyalal की कंप्लेन पे नाजिम और उसके साथ के लोगों को गिरफ्तार करना चाहिए था और सिक्योरिटी देनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसकी बजाय पुलिस ने उस एरिया में दोनों कम्युनिटी के बीच में समझौता करा दिया और दोनों पार्टी से रिटर्न में ले लिया कि हमने समझौता कर लिया है। और इधर kanhiyalal बेफिक्र होकर 28 जून को दुकान खोलते हैं। सेम डे दोपहर ढाई बजे दो लोग आते हैं, वही दोनों थे जो पहले दिन आए थे जिन्होंने मोबाइल मांगा था, रियाज और घोष। ये एक्टिंग करते हैं कि इन्हें कुर्ता सिलवाना है, फिर अचानक से चाकू निकालते हैं और वार कर देते हैं kanhiyalal के ऊपर और दूसरा वीडियो बनाता है। आपने वीडियो ऑलरेडी देखा ही होगा। इसमें kanhiyalal के असिस्टेंट जो बचाने की कोशिश करते हैं उनको भी चोट आती है। पुलिस के हिसाब से इन दोनों ने घर में घुस के मारने की प्लानिंग भी करी थी कि अगर ये दुकान नहीं खोलेगा तो घर में घुस के भी मारेंगे। और इसके बाद ये लोग पैदल भागते हैं और घर पहुंचते हैं और बैक टू बैक तीन वीडियो पोस्ट करते हैं। जैसी वीडियो पोस्ट होती है उस इलाके में काफी टेंशन हो जाती है। ये वो इलाका था जहां पे दो कम्युनिटी, क्योंकि मिक्स पॉपुलेशन रहती है, तो दो कम्युनिटी में आज तक कभी कोई लड़ाई नहीं हुई थी और इस वीडियो के बाद पूरा माहौल खराब हो जाता है। लोगों को पता चल जाता है कि उनके यहाँ क्या हुआ था। उसके बाद प्रोटेस्ट हुए, पुलिस के ऊपर पथराव हुए, 144 लागू हुआ, इंटरनेट बंद हुआ। अब वैसे तो ये दोनों रियाज और घोष वीडियो में समझा रहे हैं कि परिवार की चिंता मत करो, बदला लो, ये सारे काम करो, लेकिन खुद इन्होंने अपने घर वालों को छुपा दिया था। और जब इनको पकड़ा जाता है तो ऐसा नहीं कि ये लोग सरेंडर कर देते हैं, आखिरी टाइम तक ये लोग भागने की कोशिश करते हैं, हेलमेट पहन के बाइक पे भाग रहे थे ये लोग। अब देखिए शुरू में तो ये लग रहा था कि दो गुटों में लड़ाई है, लेकिन ये जो मोहम्मद गौस था इन दोनों में से 2014 में 45 दिन के लिए पाकिस्तान गया था, उदयपुर से नेपाल और नेपाल से फिर कराची। वहां इसने दावत इस्लाम एक ऑर्गेनाइजेशन है उससे जुड़ा और फिर वापस इंडिया पे आ गया। और इन दोनों के मोबाइल से जब पता चला कि ये दोनों कराची के कुछ लोगों से कॉन्टैक्ट में हैं, वैसे तो ये दोनों गरीब हैं, लेकिन हजार रुपए दे के इन्होंने बाइक का नंबर लिया था 2611। इससे पता चलता है कि बेसिकली कितनी नफरत करते हैं इंडिया से। इसमें यह भी बोला जा रहा है कि इसमें से जो गौश है वो 2014 में गया था, उस टाइम पे उदयपुर में क्या होना था इनको तो नहीं पता था, तो इसको आप पाकिस्तान से कैसे जोड़ रहे हो। तो देखिए कई ऐसे लोग हैं इंडिया में जो नॉर्मल जिंदगी जी रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, इनको स्लीपर सेल कहा जाता है।
इनको पाकिस्तान में जो इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशन है जरूरत पड़ने पे यूज करती है। जैसे पहले ये लोग ट्राई कर रहे थे कि बीजेपी के कार्यकर्ता बन जाएं, वहां की इंफॉर्मेशन पहुंचाएं या फिर वहां के किसी नेता को मारें मौका मिलने पे, लेकिन बीच में nupur sharma वाला केस आ जाता तो ये केस इनको दे दिया जाता। उदयपुर में ये क्राइम कर रहे हैं, इसका वीडियो बना रहे हैं, इसका सिर्फ यही मतलब है कि दो गुटों के अंदर लड़ाई हो, इंडिया में अशांति हो और इंडिया की बदनामी हो। बिना किसी सोल्जर को यूज किए इन्होंने इतना बड़ा डैमेज कर दिया इंडिया को। एनआईए अभी इस चीज की जांच कर रही है, 30 से 35 लोग इन्होंने और अभी पकड़े हैं, उनसे पूछताछ कर रहे हैं ताकि ये पता चल सके कि पूरे इंडिया के अंदर ऐसे स्लीपर सेल कितनी जगह फैले हुए हैं। तो अब बात करते हैं हमारे नॉलेज पार्टनर कुक्कू एफएम की। देखिए, हिस्ट्री सिर्फ हिस्ट्री नहीं रहती है बल्कि हमारे आज को भी इफेक्ट करती है। कई ऐसे इंसिडेंट हैं जो पुराने हैं पर आज भी हमारी सोसाइटी पे उनका असर देखने को मिलता है। अगर आपको भी इस तरह के केसेस के बारे में जानना इंटरेस्टिंग लगता है तो मैं आपको बताना चाहूंगा कुक्कू एफएम की एक ऑडियो बुक के बारे में जिसका नाम है the cases that India forgot. इसमें कई पुराने बड़े केसेस के बारे में बताया गया है जिन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन लॉ को भी चैलेंज कर दिया है। अब क्योंकि ये एक ऑडियो बुक है, आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से इसको टाइम निकाल के आराम से कहीं भी सुन सकते हो, क्योंकि इसको बुक की तरह लेके बैठने की जरूरत नहीं है। कुक्कू एफएम पे और भी अलग अलग जॉनर की ऑडियो बुक्स अवेलेबल हैं, जैसे biography, comedy, crime. Kuku FM India का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है, तो आप डाउनलोड करें कुक्कू एफएम और अपनी नॉलेज बढ़ाएं एक फन वे में। कुक्कू एफएम पे फर्स्ट 250 यूजर्स को मेरा कोड NR50 use करके मिलेगा 50% डिस्काउंट और थ्री नाइनटी नाइन रुपीज का जो सब्सक्रिप्शन है उसको आप ले सकते हो वन नाइनटी नाइन रुपीज में। Link is in the description.